Family, good morning, welcome to RSCIT topper. ये RSCIT exam के लिए आज दिन तक जितनी भी वीडियो बनी हुई है RSCIT exam के लिए, उनमें से सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली हैं। तो जान लेते कि ये वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है और ऐसा क्या होने वाला है। तो इस वीडियो में हमने RSCIT के सबसे पहले वो क्वेश्चन लिए जो RSCIT exam में पूछे जाते हैं, और वो होंगे आपके टॉप कितने, एट जीरो जीरो, आठ सौ क्वेश्चन। तो RSCIT के एग्जाम में टोटल 800 क्वेश्चन ऐसे हैं जो RSCIT exam में पूछे जाते हैं। बाकी के क्वेश्चन और भी हैं लेकिन वो RSCIT exam में पूछे नहीं जाते, तो इस बात का आप ध्यान रखें। अब बताता हूँ मैं आपको दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात। इन 800 क्वेश्चन में से हमने क्या किया है कि इसके जो टॉप 800 क्वेश्चन में से हमने टॉप 200 क्वेश्चन लिए। कितने लिए? 200 क्वेश्चन। और उन क्वेश्चन को इस वीडियो में हम नहीं बताने वाले। इसमें से भी हमने बहुत ही ज़्यादा ध्यान लगाकर हमारी टीम ने पूरी मेहनत की और 5 से 6 महीनों की मेहनत के बाद हम लाए हैं आपके लिए RSCIT के टॉप 100 क्वेश्चन। कितने? टॉप 100 क्वेश्चन। और इन टॉप 100 क्वेश्चन को भी इस तरीके से समझाया जाएगा कि आपके RSCIT exam के जो सारे क्वेश्चन हैं, कितने सारे क्वेश्चन? टॉप 800 क्वेश्चन। तो इन 100 क्वेश्चन में हम लगभग 500 से 600 क्वेश्चन को कवर कर देंगे, जिससे आप RSCIT exam में बहुत ही आसानी से पास होंगे, वो भी बहुत ही कम समय में। अगर आपके RSCIT exam में 1 घंटा भी बचाएँ और आप कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो केवल आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपके RSCIT के टॉप कितने हैं 800 क्वेश्चन को केवल 100 क्वेश्चन में बदल देंगे और उन 100 क्वेश्चन से आप 100% गारंटी से पास होंगे और आपके टॉप करने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि इसके अलावा ऐसा कोई वीडियो नहीं है। इसके अलावा इस वीडियो को इस तरीके से बनाया गया है कि RSCIT का आप किसी भी एग्जाम में इसको देख सकते हैं और आप अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें अगर आपको वो अच्छा लगता है तो अंत में जिनका भी एग्ज़ाम होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हमने ऐसे क्वेश्चन लाए हैं जो RSCIT exam के लिए कभी चेंज ही नहीं होंगे, क्योंकि इसमें RSCIT के ऐसे क्वेश्चन हैं जो कभी चेंज नहीं होते। बाकी के क्वेश्चन के लिए हम अलग-अलग वीडियो बनाते हैं, तो ये वीडियो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट है कि हम पिछले 5 सालों से भी अधिक समय के लिए, कितने 5 सालों से भी अधिक समय के लिए RSCIT exam की तैयारी करवा रहे हैं। तो हमें लगभग 6 साल हो गए RSCIT exam की तैयारी करवाने के लिए। तो हमसे आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है RSCIT exam की तैयारी करने के लिए, वो है RSCIT topper. तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करें। इससे पहले हम आपको एक अमेजिंग चीज़ बताएंगे, वो आपको बता देते हैं ताकि आपको पता चले कि आपको पूरा वीडियो क्यों देखना है। वो है ये अमेजिंग चीज़। जैसे हम किसी भी क्वेश्चन को ऐसे बढ़ाएंगे कि कंप्यूटर में केबल कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम के नज़र से और कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट है, वो होती है U S B, H D M I, जैसे आपकी यू एस बी है, एच डी एम आई और वी जी ए। इस तरीके से हम सिंपल से सिंपल तरीके से समझाएंगे तो पूरा ध्यान लगा के वीडियो को देख ले और वीडियो को डाउनलोड कर ले ताकि आप इसे आसानी से देख सके और ये वीडियो आपसे छूट न जाए। इस वीडियो को कोई भी स्टूडेंट देख सकता है जो कि पाँच साल बाद भी किसी का एग्जाम हो या अभी एग्जाम हो, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन है जो RSCIT exam में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं और छः सालों में इन क्वेश्चन को ही पूछा गया है। इनके अलावा कोई भी क्वेश्चन RSCIT exam में ना आएंगे और ऐसे क्वेश्चन ना पड़े जो आपके बुक में ही नहीं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन कभी भी RSCIT exam में नहीं पूछे जाते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हमारे पहला क्वेश्चन है, तो आपको क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो आप यहाँ से क्वेश्चन नंबर देख सकते हैं और इसके साथ हम वीडियो में भी बताएंगे। तो अब टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला अर्थात फर्स्ट क्वेश्चन, तो बिना टाइम वेस्ट किए क्वेश्चन पढ़ते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि किस टैब में आपको किस टैब में आपको टेबल्स, ग्राफिक्स और हाइपरलिंक जैसी विशेष घटकों को जोड़ने की सुविधा मिलती है। तो option A home, B insert, C page layout या फिर डी व्यू। तो यस, इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका क्या है, वो है आपका ऑप्शन बी इंसर्ट। अब आपको बोलोगे कि आपने आंसर क्यों लिखा है, हम नहीं चाहते कि हमारा कोई भी स्टूडेंट गलत क्वेश्चन का आंसर पढ़े, इसलिए हमारे जो भी क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट सही होंगे। इससे आप एक भी क्वेश्चन गलत नहीं पढ़ेंगे, जिससे बहुत ज़्यादा चांस है कि आप एक ही वीडियो से RSCIT exam में टॉप भी कर सकते हैं। तो ये वीडियो हंड्रेड परसेंट पास करने के लिए ये है RSCIT की मास्टर क्लास, तो इसको शेयर करना ना भूले। और आप पूछोगे कि दूसरा ये रेड कलर में क्यों लिखा है, तो रेड कलर का मतलब है कि ये ऐसे टॉपिक्स है जिनसे आप पता कर सकते हैं कि क्वेश्चन का सही आंसर कैसा है। बाकी के वीडियो में जो दिए जाते हैं वो आपको ज़्यादातर कंफ्यूज करने के लिए दिए जाते हैं, जिससे आपका कंफ्यूजन कम से कम होगा और आप आसानी से टॉप करेंगे। तो इसका सही आंसर जान लेते हैं और वजह जान लेते हैं कि इसका सही आंसर क्या है। तो अब इसका सही आंसर देख लेते हैं कि इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इंसर्ट। तो किस टैब में, तो इंसर्ट टैब में आपके टेबल्स, ग्राफिक्स और हाइपरलिंक्स होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी इंसर्ट। अगला क्वेश्चन है कि वीजीए केबल में कितने पिन मिलते हैं। तो आपको बताना है कि वीजीए केबल में कितने पिन होते हैं, ए ग्यारह, बी चौदह, सी पंद्रह या डी सत्रह। तो आपके वीजीए केबल में पंद्रह पिन मिलते हैं। कितने मिलते हैं? लेकिन इसके अलावा RSCIT के एग्जाम में और भी कुछ पूछा जाता है जो कि इस वीडियो से या इस क्वेश्चन से रिलेटेड है। तो वो है आपका कंप्यूटर के केबल। तो आपके कंप्यूटर में मुख्य रूप से तीन केबल पाए जाते हैं जिनके बारे से में एग्जाम में भी पूछा जाता है और आपके आगे वाली जिनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो पहला है यूएसबी, बी है एचडीएमआई और सी है वीजीए। और आपके वीजीए केबल में कितने पिन मिलेंगे, तो पंद्रह मिलेंगे। तो एक आंसर तो आपका ये हो गया। अगर पूछा जाए कि कंप्यूटर में कौन कौन सी केबल होती है तो आपको बताना है वीजीए केबल होती है, यूएसबी केबल होती है और आपका एचडीएमआई केबल होती है। इस प्रकार से तीनों प्रकार की केबल भी होती है। तो ये आपके तीन तो हो गए। अब आपके इसमें एक ही क्वेश्चन में हम कितने आंसर को कवर करते हैं तो वो आपको देख लेना चाहिए। पहला कंप्यूटर केबल के बारे में जाना, एक क्वेश्चन वीजीए केबल में कितने पिन होते हैं, आपका दो ऑप्शन, या यूएसबी, एचडीएमआई या वीजीए क्या है, तो एक केबल, आपका तीन क्वेश्चन कवर हो गया।
अब चौथा क्वेश्चन है आपका यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होगा? तो वो होगा यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होगा सर? यूनिवर्सल सीरियल बस। तो ये आपका होगा चौथा क्वेश्चन कवर। अब पांचवा क्वेश्चन है कि एच डी एम आई का फुल फॉर्म क्या होता है, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछते हैं। तो हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस। क्या होता है? High definition multimedia interface. तो ये आपके पाँच छः क्वेश्चन कवर हो गए। अब वी जी ए का फुल फॉर्म क्या है? तो वीडियो ग्राफिक्स एरे। तो ये आपके सात क्वेश्चन कवर हो गए। तो आज का मतलब ये है कि आप सौ क्वेश्चन पढ़ के सात सौ क्वेश्चन के आठ सौ क्वेश्चन के आंसर दे सकते हैं। तो ठीक है, चलते हैं अगले वीडियो में या अगले सॉरी अगले क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में ये भी आपका आर एस सी टी का तीसरा क्वेश्चन है जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चन कितनी बार आर एस सी टी एग्जाम में आ चुका है। एक्सेल वर्कबुक निम्न में से किसके संयोजन से बनती है? तो आपको इस पर ध्यान नहीं वो देना है, आपको सिर्फ इस पर ध्यान देखना है कि एक्सेल वर्कबुक। तो आपकी जो एक्सेल वर्कबुक होती है वो आपके वर्कशीट और चार्ट से बनती है। किससे बनती है? वर्कशीट और चार्ट से। आप बोले कि क्वेश्चन के आंसर इतने जल्दी क्यों दे रहे हैं? तो इस वीडियो को इस तरीके से बनाया गया है कि आपको किसी भी तरीके से आपका दोस्त बता दे कि आर एस सी टी एग्जाम से पहले एक घंटा बचा है, हमें कौन सा वीडियो देखना चाहिए, तो आपको केवल यही वीडियो भेजना है ताकि वो आसानी से हंड्रेड परसेंट गारंटी से पास हो। तो एक्सेल वर्कबुक किनसे बनती है? वर्कशीट और चार्ट से। किनसे? वर्कशीट और चार्ट से। क्वेश्चन नंबर चार है कि M S Word spelling check tool है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है एफ सेवन। क्या है? F seven. अगर आपको किसी भी तरीके से लगे कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके बताएं कि वीडियो सुपर था, सबसे अच्छा था, पाँच में से इसको कितने स्टार मिलने चाहिए, अब फाइव स्टार मिले, क्योंकि आपकी वजह से किसी और स्टूडेंट जो इस वीडियो को क्लिक करेगा उसे पता चलेगा कि ये वीडियो कितना अच्छा था अंत तक। जो भी अंत तक देखते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि सभी स्टूडेंट को हेल्प हो सके। अगला क्वेश्चन है कि ऐसा नियम है जो कि वैल्यू के पूर्वानुमान में मदद करता है, अर्थात किसी भी वैल्यू को हमें पूर्वानुमान करना है, अर्थात वो उसका मान क्या होना चाहिए ये करना है, तो इसके लिए हम गोल सिक्का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं? गोल सिक्का। मैं जल्दी जल्दी आंसर इसीलिए दे रहा हूँ कि ये इन स्टूडेंट के लिए जिनके लिए एग्जाम से पहले एक घंटा भी बचा है तो वो पास हो जाए, इसलिए मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ कि वैल्यू के पूर्वानुमान पूर्वानुमान में कौन मदद करता है? गोल सिक करता है। अगला क्वेश्चन है कि एन पी सी आई का पूरा नाम है, तो आपको पता है होगा एन पी सी आई का पूरा नाम वो हो जाएगा B, National Payment Corporation of India. N P C I का पूरा नाम क्या होगा? नेशनल क्या हो जाएगा? एन पी सी आई का पूरा नाम National Payment Corporation of India. क्या हो जाएगा? National payment corporation India. तो एन पी सी आई का एन पी सी आई का फुल फॉर्म हो जाएगा National Payment Corporation of India. तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें भी आएंगी तो वो हम आपको बता देते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर सात की ओर जाते हैं, इसके लिए हम अगले वीडियो में कुछ एक्स्ट्रा बताएंगे। तो एम एस वर्ड में वाटरमार्क ऑप्शन किस टैब में होता है? आपको क्या बताना है? एम एस वर्ड में वाटरमार्क ऑप्शन, तो अब ये होता है आपका पेज लेआउट टैब में। किस में होता है? पेज लेआउट टैब में। वाटरमार्क ऑप्शन मतलब पेज लेआउट टैब में, तो ये आपका हो जाता है पेज लेआउट टैब में। तो आपको एम एस वर्ड में watermark option page layout tab में होता है। कहाँ पर होता है? पेज लेआउट टैब में।
अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। आपको क्या बताना है, निम्न में से कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर हो जाएगा आपका विंडोज़ एट। क्या हो जाएगा? विंडोज़ एट। बाकी के आपके जो पेज मेकर हैं, फोटोशॉप है और नोटपैड है, ये तीनों क्या है आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो ये आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, लेकिन ये विंडोज़ एट आपका क्या हो जाएगा? सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो चलो सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में जान लिया, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कवर होते हैं, तो ध्यान से देखना प्लीज़, बहुत ध्यान से देखें। पहली बात आती है सॉफ्टवेयर की। तो आपको अगर पूछा जाए कि कंप्यूटर में कितने सॉफ्टवेयर होते हैं, तो कितने होते हैं आपके? मुख्य तौर पे आपके दो सॉफ्टवेयर होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक तो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसके अलावा अगर पूछा जाए कितने सॉफ्टवेयर हैं तो दो, और ये पूछा जाए कि सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में क्या अंतर होता है, तो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका सबसे मुख्य सॉफ्टवेयर होता है, क्योंकि सिस्टम सॉफ्टवेयर मुख्य सॉफ्टवेयर होने की वजह से इसका ये बेनिफिट है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका होगा तो ये आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर काम करेगा। क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कौन से सॉफ्टवेयर के बिना एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर काम नहीं करेगा, तो आपको क्या बताना है? सिस्टम सॉफ्टवेयर के बिना। किसके? सिस्टम सॉफ्टवेयर के। तो ऐसे एक क्वेश्चन और बन जाएगा। अगर पूछा जाए कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस में आता है, तो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम किसमें आता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर में आता है। दूसरा ऐसे पूछा जाता है कि डिवाइस ड्राइवर क्या है या किसमें आते हैं, तो ये भी आप जाएंगे आपके डिवाइस ड्राइवर किसके अंश है? सिस्टम सॉफ्टवेयर के होते हैं। इसके अलावा यूटिलिटीज़ और सर्वर भी इसके अंदर आते हैं। लेकिन क्वेश्चन में कभी-कभी आपको घुमाकर अल्ट्रा लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है, अर्थात फिर क्या कहेंगे वो सिस्टम सॉफ्टवेयर को ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं, अर्थात ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो आपको क्वेश्चन में ऐसे ऐसे पूछ सकते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम किसके अंदर आता है, तो क्या लिखना है आपको? सिस्टम सॉफ्टवेयर में। ऑपरेटिंग सिस्टम किसके अंदर आता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर में। कंफ्यूज करने के लिए आपको उल्टा पूछ सकते हैं। अब तीसरा सवाल आता है कि आपको ये पूछ जाए, पूछा जाए कि आपका जो विंडोज़ है क्या है, यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा है? विंडोज़ एट, ये क्या है? तो ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। दूसरा है कि आपका लिनक्स, यहाँ पे छोटा वर्ड है, वीडियो को हाई क्वालिटी में देखें ताकि आपको पता चले कि आपका जो लिनक्स है ये भी क्या आपका एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, अर्थात सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ऑपरेटिंग सिस्टम और सिस्टम सॉफ्टवेयर को एक ही समझिए, एक दूसरे के ही अंश होते हैं। तो आपका लिनक्स क्या हो जाएगा? ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा, क्योंकि सिस्टम सॉफ्टवेयर पूछ सकते हैं या फिर पूछ सकते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है, तो यहाँ पे विंडोज़ एट की जगह लिनक्स लिखा हुआ तो भी आपको समझना है कि ये भी आपका क्या हो जाएगा? ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा या आप सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। दूसरा यहाँ पे यूनिक्स भी लिख सकते हैं, तो भी आपको विंडोज़ एट ही करना है, क्योंकि यूनिक्स लिखा होगा तो भी आपको यही ऑप्शन सही करना है। इसके अलावा डिस्क डीफ्रेगमेंटर, ये भी एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का हिस्सा होता है। तो ये सभी सिस्टम सॉफ्टवेयर में आते हैं। और कुछ बेसिक जान लेते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में, क्योंकि ये भी आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आपके बेसिक्स, ब्राउजर और स्पेशलाइज सॉफ्टवेयर आते हैं। आपको वो स्पेशलाइज का मतलब क्या है तो वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है, वीडियो रोक के देख सकते हैं।
तो आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आपका एम एस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट तीनों ही आते हैं। इसके अलावा आउटलुक भी आता है, तो ये भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर आते हैं। इसके अलावा आपके ब्राउज़र होते हैं ना, क्वेश्चन में पूछा जाता है कि कौन कौन से ब्राउज़र होते हैं, जैसे कि आपका गूगल क्रोम हो गया, ये भी आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा भी बहुत सारे ब्राउज़र हैं, उनके बारे में आगे और बात करेंगे। तो इस वीडियो को यहाँ से इस क्वेश्चन से अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है विंडोज़ टेन में एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। तो हम विंडोज़ टेन में इंटरनेट से तो हम सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ स्टोर से कर सकते हैं, सीडी, डीवीडी और पेन ड्राइव से भी कर सकते हैं, लेकिन हम वर्ड फाइल का प्रयोग करके आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं कर सकते, क्योंकि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़े। यहाँ पे क्या लिखा है कि हम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया जा सकता, तो हम कहाँ से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं कर सकते, वो है वर्ड फाइल का उपयोग करके। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रिंट प्रीव्यू उपयोगी होगा। सीधा इतना है कि आपको घुमा फिरा के दिया जाता है क्वेश्चन, कोई काम करने, प्रिंट प्रीव्यू उपयोगी होता है। तो आपका जो प्रिंट प्रीव्यू होता है वो उपयोगी होता है प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखे है। प्रीव्यू का मतलब क्या होता है, देखना कि वो कैसा होता है। तो प्रिंट होने से पहले, प्रिंट का मतलब तो आपको जानता ही प्रिंट करना, प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा, इसके लिए हम प्रिंट प्रीव्यू का उपयोग करते हैं। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन क्या है, नया पैन आवेदन भरने के लिए नीचे दिए गए फॉर्म में से कौन सा आवश्यक है। तो इसका सिंपल आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए फॉर्म फोर्टी नाइन ए, क्योंकि नया पैन कार्ड बनाना चाहते हैं, क्या परमानेंट अकाउंट नंबर, पैन का फुल फॉर्म हो जाएगा परमानेंट अकाउंट नंबर। तो आप नया पैन कार्ड बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हम कौन सा फॉर्म भरेंगे, फॉर्म फोर्टी नाइन ए। कौन सा, फॉर्म फोर्टी नाइन ए, क्योंकि नया पैन कार्ड बनाने के लिए हम फॉर्म फोर्टी नाइन ए का उपयोग करते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए है फॉर्म फोर्टी नाइन ए। नया पैन कार्ड मतलब फॉर्म फोर्टी नाइन ए। तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह। तो क्या है, वो है कि सिंगल लॉगिन इंटरफेस को और किस नाम से जाना जाता है। आपको क्या बताना है, सिंगल लॉगिन इंटरफेस को किस नाम से जाना जाता है। तो इसका सही आंसर है option A S S O, B single window interface, C A और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। तो यस, इसका आंसर आपको पता ही होगा, मैंने बता दिया। सिंगल साइन ऑन को अर्थात आपके एस एस ओ होता है, इसको हम किस किस नाम से जानते हैं, सिंगल विंडो इंटरफेस के नाम से जानते हैं। और इसके अलावा सिंगल लॉगिन इंटरफेस, अर्थात हम एस एस ओ को सिंगल लॉगिन इंटरफेस भी कहते हैं, एस एस ओ को और क्या कहेंगे, तो एक मिनट रुको, हम खूब सिंपल कर देते हैं। आपको एस एस ओ होता है, इसको क्या कहा जाता है, सिंगल विंडो इंटरफेस, इसके अलावा सिंगल लॉगिन इंटरफेस। तो ये सिंपल हो गया आपका आंसर। तो क्वेश्चन नंबर तेरह, जब कोई यूज़र पर माउस ले जाता है तो वह हैंड के आकार का हो जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हाइपरलिंक, क्योंकि जब भी कोई यूज़र हाइपरलिंक को माउस, जो आपका हैंड के आकार का कब होगा, जब भी कोई यूज़र माउस को हाइपरलिंक पर ले जाएगा, कहाँ पर ले जाएगा, हाइपरलिंक, तो वो हैंड के आकार का हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि ट्रस्ट सील के प्रकार हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह, ट्रस्ट सील के प्रकार कौन कौन से हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, क्योंकि ट्रस्ट सील में सिक्योरिटी सील अर्थात जिसे सुरक्षा सील भी कहते हैं, बिजनेस प्रैक्टिस सील और प्राइवेसी सील, तीनों ही ट्रस्ट सील के प्रकार हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि B to B, B to C, C to B, C to C और ई कॉमर्स किसके प्रकार हैं? सॉरी एम कॉमर्स, तो ये सब भी ई कॉमर्स के प्रकार हैं। तो बी आपका क्या क्या हो गया, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं कि आपका बी टू बी कौन सा, B to B, B to C और सी टू सी और एम कॉमर्स, ये सभी आपके ई कॉमर्स के प्रकार हैं। ई कॉमर्स का मतलब क्या है, फुल फॉर्म, तो वो हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, जिसे शॉर्ट में ई कॉमर्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक सॉरी आधुनिक कीबोर्ड में फंक्शन की कितनी होती है? तो आपको बताना है कि जो आपका आधुनिक कीबोर्ड होता है उसमें कितनी फंक्शन की होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी बारह, क्योंकि आधुनिक कीबोर्ड में बारह फंक्शन की होती हैं। अगला है कि इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। क्या है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट एप्लीकेशन प्रोग्राम है। मैंने रिपीट किया, इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह कि वर्ड में किसी शब्द पर क्लिक किया जाए तो वह सेलेक्ट हो जाता है। अगर आप वर्ड में किसी भी शब्द को सेलेक्ट करना चाहते हैं, माना इस शब्द को सेलेक्ट करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि हम उस पर दो बार क्लिक करेंगे। कितनी बार करेंगे? दो बार। जैसे ही हम दो बार क्लिक करेंगे वो सेलेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर भंडारण में सबसे अधिक स्टोर करेगा, तो सबसे ज़्यादा स्टोर करेगा वो होगा आपका जीबी सी। कौन सा? जीबी, क्योंकि सबसे कम करेगा आपका क्या करेगा? बाइट। बाइट सबसे कम स्टोर करता है। इसके अलावा के बी अर्थात किलोबाइट उससे ज़्यादा स्टोर करेगा। इसके बाद एम बी अर्थात मेगाबाइट उससे ज़्यादा स्टोर करेगा। के बी से ज़्यादा कौन करेगा? एम बी करेगा। और सबसे लास्ट में आपका आ जाएगा जी बी। तो जी बी का मतलब है गीगाबाइट, और ये सबसे ज़्यादा स्टोर करता है इन सभी में से। तो इसका सही आंसर क्या है? सी जी बी गीगाबाइट। गीगाबाइट सबसे अधिक स्टोर करेगा। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए है पावर पॉइंट, क्योंकि प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर की बात आएगा तो वो हो जाएगा आपका पावर पॉइंट। तो प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है? पावर पॉइंट। तो ये है आपका question number twenty one. M S Word दो हज़ार दस में डिफ़ॉल्ट व्यू होता है। तो एम एस वर्ड का डिफ़ॉल्ट व्यू क्या होता है? वो होता है प्रिंट लेआउट। क्या होता है? Print layout. आपको याद रखना है कि एम एस वर्ड का क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एम एस वर्ड का डिफ़ॉल्ट व्यू कौन सा होता है, वो होता है प्रिंट लेआउट। कौन सा होता है? प्रिंट लेआउट। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रेजेंटेशन का बेसिक अलाइनमेंट है, तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी स्लाइड। जहाँ पे प्रेजेंटेशन की बात आती है वहाँ पे स्लाइड ऑप्शन है तो स्लाइड ही होगा, क्योंकि प्रेजेंटेशन किससे बनती है? स्लाइड से बनती है। अब आपका क्वेश्चन होगा कि हमने इसको रेड क्यों लिखा है, तो इस ऐसा एक मेन वर्ड है जिससे आप कभी की इस क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे सकते हैं। क्या करना है कि एक ऐसा वर्ड होता है जिससे हम क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे सकते हैं, इसलिए हमने आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करके हर वर्ड को ऐसा ढूंढा है जिससे आप आसानी से RSCIT exam में टॉप कर सकते हैं। तो टॉपर्स के लिए ये वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और इस वीडियो को सभी के लिए ज़रूरी है जिसका एग्ज़ाम आगे होने वाला है उनके लिए भी। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर तेईस, तो हाँ क्वेश्चन नंबर तेईस आ गए हैं। पी एस के का पूरा नाम है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पासपोर्ट सेवा केंद्र, क्योंकि पी एस के का पूरा नाम पासपोर्ट सेवा केंद्र होता है। अगला क्वेश्चन है कौन सा अलाइनमेंट मोड दस्तावेज को दोनों ओर से अलाइन करता है, तो मैंने आपको क्या बताया था पिछले वीडियो में, जस्टिफाई, क्योंकि हमने इससे पहले सौ से भी ज़्यादा इस सिलेबस के जो न्यू सिलेबस है इसके वीडियो लाए हैं, तो उनमें हमने आपको बताया था कि जस्टिफाई एक ऐसा अलाइनमेंट मोड है जो कि दोनों ओर से अलाइन करता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी जस्टिफाई। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है, तो मैंने आपको बताया था किसको कहते हैं, कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एंड नोट को जोड़ा जाता है, तो जो आपका एंड नोट होता है इसको कहाँ पे जोड़ते हैं? पैराग्राफ के अंत में। कहाँ पर एंड नोट आएगा? तो पैराग्राफ के अंत में। तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है तो इसको ध्यान से पढ़े। एम एस पावर पॉइंट में रेडी टू यूज़ का तात्पर्य है, तथा आपका रेडी टू यूज़ का मतलब सीधा हो जाएगा क्लिप आर्ट। क्या हो जाएगा? जहाँ पे भी रेडी टू यूज़ आए, पावर पॉइंट एक्सेल किसी भी भी आए, इसलिए ध्यान रखना। मैंने इस तरीके से क्वेश्चन तैयार किए कि आपका एक भी क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा और आप आसानी से टॉप भी करेंगे और हंड्रेड परसेंट गारंटी से मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ मेरे पाँच साल के एक्सपीरियंस से कि इस वीडियो से आप RSCIT का कोई भी एग्जाम हंड्रेड परसेंट गारंटी से पास कर सकते हैं। तो ready to use clip art, वैसे ही आपका ये एम एस पावर पॉइंट में भी हो सकता है, वर्ड में भी हो सकता है, और जहाँ पे भी ये आएगा वहाँ पे रेडी टू यूज़ का मतलब क्लिप आर्ट ही होगा, किसी भी में भी हो आपके वो। अगला क्वेश्चन है कि एरियल एक प्रकार का है, तो आपको पता ही है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था, आपको कितने वीडियो में बताया था कि एरियल क्या आपका फॉन्ट शैली होता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में काफ़ी पूछा गया है, कट व कॉपी करने पर सेलेक्टेड टेक्स्ट कहाँ चला जाता है। तो हम किसी भी टेक्स्ट को कट या कॉपी करेंगे तो वो आपका चला जाएगा, किस में चला जाएगा, क्लिप बोर्ड में। जब भी हम किसी टेक्स्ट को कॉपी करते हैं या कट करते हैं तो वो आपका किस में चला जाता है, क्लिप बोर्ड में। कट और कॉपी किया तो वो कहाँ पे आएगा, क्लिप बोर्ड में।
अगला क्वेश्चन है कि आप एम एस वर्ड में, किसमें एम एस वर्ड में किसी भी वर्ण की घात जैसे कि एक्स टाइप करना चाहते हैं तो निम्न में, निम्न विकल्पों में से आप किसे चुनेंगे? तो हम इसका उपयोग करेंगे सुपर स्क्रिप्ट का। किसका? सुपर स्क्रिप्ट का। अगला क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2010 की एक वर्कशीट में कितने कॉलम्स एंड रो होते हैं? क्या बता अपना आपको? कॉलम्स एंड रो। क्या? कॉलम्स एंड रो। तो वो हो जाएंगे आपके ऑप्शन ए सोलह हज़ार थ्री एट फोर। और इधर ये जो आप पढ़ लेना कितना लिखा है, तो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार और लाख दस लाख। तो आपके रो कितने हो जाएंगे? दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ सेवेंटी सिक्स। हिंदी थोड़ी कमज़ोर होती है, हम इंग्लिश में पढ़ा सकते हैं लेकिन पढ़ाना नहीं है, हिंदी हमारी मातृभाषा थोड़ी बहुत सीखना चाहिए। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में हम आपके लिए आए सुपर वाले क्वेश्चन। कैसे अंतर्राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा मानदंड है या मापदंड क्या है, तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा? I S O सत्ताईस हज़ार एक। क्या हो जाएगा? अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा मापदंड है या अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में I S O पूछेगी, अंतर्राष्ट्रीय I S O क्या है, तो वो हो जाएगा आपका सत्ताईस हज़ार एक। लेकिन रुको, आपके लिए इसमें एक गिफ्ट वाउचर है, कैसे, तो चलो जान लेते हैं। तो आपका अंतर्राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा मापदंड हो जाएगा सत्ताईस हज़ार एक। इसके अलावा इसमें कुछ धाराएं होती है जिनका प्रयोग किया जाता है और ये आपके साइबर सिक्योरिटी एंड अवेयरनेस वाले लेसन से हैं। समझ में आ गया? तो जैसे सबसे पहले थ्रेट्स, इसका मतलब क्या, वायरस और क्या होते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और कौन से ऑप्शन होते हैं। स्पाईवेयर होता है, ट्रोजन हॉर्स होता है। इसके अलावा hacking, phishing, malware, denial of service, आप यहाँ पे पढ़ लेना, आप चाहे तो वीडियो रोक के भी पढ़ सकते हैं। Web, password attack, session hacking, DNS poisoning जैसी बाकी चीज़ें होती हैं। और सिक्योरिटी के लिए हम जिसका प्रयोग करते हैं इसके बारे में मैंने पिछली बार बताया था कि सिक्योरिटी के लिए एच टी टी पी एस अर्थात H T T P S hyper text transfer protocol secure, ऐसे वर्ड का प्रयोग है। ये भी आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपका आइडेंटिटी हो गया, सिक्योरिटी थ्रेट हो गया, बिजनेस प्राइवेसी सील, मैंने आपको सील के बारे में बताया गया। ट्रस्ट सील के कितने प्रकार थे? तीन थे, privacy, business practice, identity और सिक्योरिटी। तो इस प्रकार की ये चारों सील होती हैं जिससे हम सिक्योरिटी का पता लगा सकते हैं। बाकी आपकी जो धारा है इसके बारे में भी पिछले एग्जाम में आया था, ये पूरी तरह नए सिलेबस पर आधारित है और ये आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें भी जान लेते हैं। तो जब 43 धारा होती है अर्थात सेशन 43, ये आता है आपका इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों के साथ छेड़छाड़ करने के लिए। जो आपका 65 होता है ये कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़खानी करने पर इस धारा का अर्थात सेक्शन का प्रयोग किया जाता है। और धारा 66 हैकिंग, बाकी आप वीडियो को रोककर पढ़ सकते हैं। हम अगले वीडियो की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सीडी में फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बर्निंग, क्योंकि सीडी डीवीडी में फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया को बर्निंग के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? बर्निंग है। तो सीडी डीवीडी में फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया क्या हो जाएगी आपकी? बर्निंग। अगला क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2010 में किसी भी वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर में हो सकता है? तो आपको बताना है कि वर्कशीट का जो नाम होता है, किसका? वर्कशीट का नाम मैक्सिमम कितने कैरेक्टर में हो सकता है? तो वो है थर्टी वन। कितने? मैक्सिमम थर्टी वन, ज़्यादा से ज़्यादा थर्टी वन वर्ड का हो सकता है, सॉरी थर्टी वन कैरेक्टर का हो सकता है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है थर्टी वन कैरेक्टर्स। अगला क्वेश्चन है कि ईमेल संदेश बनाने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी। तो ईमेल संदेश वाला जो भी शॉर्टकट की है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी कंट्रोल शिफ्ट और एम। क्या है? कंट्रोल शिफ्ट और एम। क्या है? कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एम। तो कंट्रोल शिफ्ट प्लस एम क्या हो जाएगी? ईमेल संदेश बनाने की शॉर्टकट कुंजी। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कॉलम और रो का कटाव क्या कर देता है? अर्थात आपके जो भी कॉलम होते हैं और रो होता है, क्या होते हैं? कॉलम होते हैं और रो होता है, तो इनका कटाव क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है, क्या कहलाता है? सेल। क्या कहलाता है? कॉलम और रो का कटाव सेल कहलाता है। तो अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सेल एड्रेस वैलिड है? इसके अलावा मैं एक क्वेश्चन का आंसर और बता देता हूँ। तो इसमें जो है वो है आपका डी सी थ्री, क्योंकि ये क्या है? ये वैलिड सेल एड्रेस है। तो सेल एड्रेस में पूछा जाए कि पहले कॉलम आता है या रो आता है, तो पहले आपका कॉलम आएगा, उसके बाद रो आएगा। क्या आएगा? पहले कॉलम का नाम, उसके बाद रो का नाम। तो सी थ्री इसका आंसर है। ध्यान रखना है, अंग्रेज आए थे उसके बाद देश आज़ाद हुआ था, तो पहले क्या आएगा? इंग्लिश का वर्ड आएगा। क्या आएगा? पहले इंग्लिश का वर्ड और उसके बाद बाकी वाला संख्या आएगी। तो कॉलम पहले आएगा, फिर रो का नाम आएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस वीडियो में सभी क्वेश्चन जो भी लाए गए हैं वो कंप्यूटर के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। इसके अलावा आप कोई भी क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे तो भी कोई टेंशन नहीं, आप हंड्रेड परसेंट गारंटी से पास होंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है आप पर। एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक साथ बहुत से प्राप्तकर्ताओं को संदेश भेजा जाता है, तो एक साथ बहुत से प्राप्तकर्ता को संदेश भेजते हैं, इस प्रक्रिया को कहा क्या कहा जाता है? मेल मर्ज। क्या? बहुत से प्राप्तकर्ताओं को संदेश मतलब कि मेल मर्ज। अगला क्वेश्चन है कि यह एक प्रासंगिक या अवांछित संदेश ईमेल है जो आमतौर पर इंटरनेट पर विज्ञापन, फिशिंग, मेलवेयर फैलाने आदि के लिए भेजी जाती है, तो उसे स्पैम कहा जाता है। अगर कोई ऐसा संदेश है जिसमें फिशिंग या मेलवेयर है या वो अवांछित संदेश है जो कि बिना काम का है या ईमेल है, तो उसे क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एन वी एस पी का पूरा नाम है, तो एन वी एस पी का पूरा नाम हो जाएगा आपका नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल। क्या? एन वी एस पी का फुल फॉर्म हो जाएगा नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल।
तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एनवीएसपी का पूरा नाम हो जाएगा नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल। क्या हो जाएगा? National voter service portal. इसके अलावा नेशनल सर्विस वोटर पोर्टल में भी आपके फुल फॉर्म हो जाएगा ईसीपी, जिसे कहेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। क्या कहेंगे? Election commission of India. Video को रोक के भी आप पढ़ सकते हैं चाहे तो। इसके अलावा ईवीएम जो कि आपके एग्जाम में पूछेंगे, ये न्यू सिलेबस के क्वेश्चन है। तो ईवीएम का मतलब हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जिसे हम ईवीएम कहते हैं। अगला है आपका ईपीआईसी, ये भी पिछले एग्जाम में पूछा गया था और हो सकता है अभी भी पूछे, इससे जुड़े क्वेश्चन आते ही हैं। तो ईपीआईसी का पूरा हो जाएगा इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड। क्या हो जाएगा? इलेक्शन फोटो आइडेंटिटी कार्ड, जिसे हम ईपीआईसी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में फाइल क्या कहलाती है? तो एम एस वर्ड की फाइल को हम क्या कहते हैं? डॉक्यूमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? डॉक्यूमेंट कहते हैं। और आपको पता है शीट किस में होती है? एक्सेल में होती है। किस में होती है? एक्सेल में होती है। स्लाइड किस में होती है? पीपी, अर्थात आपके पावर पॉइंट में स्लाइड होती हैं। तो इस प्रकार ये सब भी आपके इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, तो ये भी आपके कवर हो गए इस वीडियो में। एक ही वीडियो में इतने क्वेश्चन कवर हो गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय कॉपीराइट अधिनियम है, तो आपका कॉपीराइट अधिनियम जो होता है वो है डी एक्ट 1957। अगला क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2010 किस पैकेज में आता है? तो आपका एम एस एक्सेल किस में आएगा? ऑफिस में। किस में आएगा? ऑफिस में। तो एक बात और इम्पोर्टेंट, जो आपका एम एस ऑफिस होता है, जो आपका एम एस ऑफिस होता है, इसमें आपका क्या क्या आएगा? इसमें आपका एक्सेल तो आएगा ई एक्स सी ई एल, आपका एक्सेल आएगा, पी पी आएगा अर्थात पावर पॉइंट भी आएगा। इसके अलावा आएगा आपका एम एस वर्ड। क्या आएगा? वर्ड। तो एक्सेल, पावर पॉइंट और वर्ड ये सभी एम एस ऑफिस में आते हैं। इसके अलावा आउटलुक, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक भी एक एम एस ऑफिस का पैकेज का हिस्सा होता है। चलो ये कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि वर्ड वर्ब का क्या अर्थ है। आपको बताना है कि वर्ड वर्ब का क्या अर्थ होता है। तो इसका मतलब है कि सी टेक्स्ट का स्वतः अगली लाइन में जाना। जब टेक्स्ट स्वतः अगली लाइन में जाता है तो उसे वर्ड वर्ब कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है किस व्यू में स्लाइड की छोटी तस्वीर नजर आती है? तो वो आपका स्लाइड शॉर्टर व्यू है। मैंने कितनी बार बताया आपको कि स्लाइड शॉर्टर व्यू एक ऐसा व्यू है जिसमें स्लाइड की छोटी तस्वीर नजर आती है, क्योंकि हमने अभी तक 110 से भी ज़्यादा वीडियो बनाए हैं, जिसकी वजह से हमने बार बार समझाया है कि स्लाइड की छोटी तस्वीर किस में नज़र आती है, स्लाइड शॉर्टर व्यू में नज़र आती है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक राजस्थान संपर्क का चरण नहीं है? तो वो हो जाएगा आपका स्क्रूटिनाइजेशन। बाकी आप वीडियो रोक के देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन, मॉडर्न और अलोकेशन ये सभी राजस्थान संपर्क के चरण होते हैं। इसमें क्या पूछा नहीं है तो वो स्क्रूटिनाइजेशन नहीं होता है।
अगला क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल में सभी फार्मूले से शुरू होते हैं, तो हर चीज़ में बराबर होना चाहिए और एक्सेल में भी फार्मूले बराबर से शुरू होते हैं, जो कि ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा कंप्यूटर वर्गीकरण नहीं है, main frame, max frame, mini या माइक्रो। तो इसमें से आपका जो option B max frame computer वर्गीकरण नहीं है, बाकी सब कंप्यूटर वर्गीकरण है। और इससे जुड़े सभी क्वेश्चन अभी लाते हैं आपके सामने। तो जादुई पिटारा खुल चुका है। तो पहले कंप्यूटर को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा जाता है। हम प्रवचन दे रहे हैं, ध्यान से सुनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि दस क्वेश्चन कवर होने वाले हैं। कंप्यूटर वर्गीकरण तो मुख्य तौर पर कंप्यूटर को तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में पूछ ले कि क्वेश्चन में या आर एस सी I T में कितने भागों में बांटा गया है कंप्यूटर को, वह हो जाएगा आपका तीन भागों में। कितने? तीन, एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। इस प्रकार कंप्यूटर को तीन भागों में बांटा गया है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपका, वो है कि डिजिटल कंप्यूटर को कितने भागों में बांटा गया है, तो वो आपका चार हो जाएगा, जो कि इस वीडियो में तीन तो हैं कि मेन फ्रेम है, मैक्स फ्रेम है, मिनी और माइक्रो। मैक्स फ्रेम तो कंप्यूटर वर्गीकरण नहीं है। कैसे? सबसे पहले आता है आपके माइक्रो कंप्यूटर, उसके बाद मिनी कंप्यूटर, उसके बाद मेन फ्रेम कंप्यूटर और उसके बाद आते हैं आपके सुपर कंप्यूटर। तो इस प्रकार डिजिटल कंप्यूटर के चार भाग होते हैं। इसके अलावा आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, वो क्या बनेगा? वो बनेगा कि दुनिया का, अर्थात आपको क्या बताना है, वर्ल्ड का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था। तो दुनिया का अगर सुपर कंप्यूटर पूछे तो वो हो जाएगा C D C six six zero zero. तो C D C six six zero zero दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर था और इसे कब बनाया गया था? 1964 में। इसके अलावा अगर ये पूछ दिया जाए कि हम तो इंडिया वाले, सॉन्ग तो सुना ही होगा, तो इंडिया वालों का जो सुपर कंप्यूटर था पहला वो था परम, और इसे कब बनाया गया था? 1991 में, अर्थात उन्नीस सौ इक्यानवे में। इस प्रकार आपको इसको ध्यान से देखना और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि लाइन के आरंभ में जाने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है। अगर हम लाइन के आरंभ में जाएंगे तो होम का प्रयोग करेंगे। किसका करेंगे? होम का। होम का मतलब स्टार्टिंग में। अगला क्वेश्चन है कि हमलावर संक्रमित विज्ञापनों को अपलोड कर किस प्रकार का हमला करता है। मैंने आपको सब बताया था कि डिनाइल ऑफ सर्विस, वेब हमले, मेल वर्सटाइजिंग, ये सभी बताए थे। तो वो हो जाएगा मेल वर्सटाइजिंग, क्योंकि जो संक्रमित विज्ञापनों को अपलोड करने वाला हमला कौन करता है? मेल वर्सटाइजिंग हमला। इसको क्या कहें, अगर आपके कंप्यूटर में कोई ऐसा हमला होता है जो कि संक्रमित विज्ञापन अपलोड करता है, अर्थात विज्ञापनों को अपलोड करता है, तो उसे मेल वर्सटाइजिंग हमला कहते हैं। तो उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन जो इस वीडियो के यहाँ तक पहुँचे। बाकी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन आगे आने वाला है, तो टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू कर देते हैं फिर से।
तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। तो चालू स्लाइड शो से स्लाइड शो प्रारंभ करने की शॉर्टकट की, अर्थात हम स्लाइड शो चालू करना चाहते हैं तो इसके लिए शॉर्टकट की क्या है, क्या इसके लिए बोलना है स्लाइड शो के लिए। तो स्लाइड शो के लिए जो शॉर्टकट की है वो है शिफ्ट प्लस एफ फाइव। क्या है? Shift plus F five. अगला क्वेश्चन है कि मुख्य एडिटिंग व्यू है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा मुख्य एडिटिंग व्यू होता है। तो मुख्य एडिटिंग का कौन सा होता है, वो होता है बी नॉर्मल व्यू, क्योंकि नॉर्मल व्यू को ही मुख्य एडिटिंग व्यू कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि किसी मास्टर स्लाइड का अलाइनमेंट है, तो किसी भी मास्टर स्लाइड का जो अलाइनमेंट होता है उसमें क्या-क्या हो सकता है। तो मास्टर स्लाइड में बैकग्राउंड भी हो सकता है, लोगो भी हो सकता है और फॉन्ट भी हो सकता है। इसके कारण इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, क्योंकि मास्टर स्लाइड के अलाइनमेंट में बैकग्राउंड, लोगो और फॉन्ट तीनों ही होते हैं। Presentation slide text fit maximum size, तो प्रेजेंटेशन का मतलब क्या हो गया पावर पॉइंट में, तो पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन स्लाइड की टेक्स्ट फिट मैक्सिमम साइज अर्थात उसकी मैक्सिमम साइज क्या होती है, तो पावर पॉइंट में हो जाएगी आपकी क्या हो जाएगी सी नाइन्टी सिक्स। कितनी हो जाएगी नाइन्टी सिक्स। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से स्लाइड शो किस में होता है। तो मैंने अभी बताया था कि स्लाइड शो मतलब कि पावर पॉइंट, कितने वीडियो में बता चुका है स्लाइड शो की मतलब कि पावर पॉइंट, और पावर पॉइंट इसका सही आंसर है ये एम एस पावर पॉइंट, क्योंकि स्लाइड शो हमेशा पावर पॉइंट में होता है। अगला क्वेश्चन है कि सेल एड्रेस कहाँ दिखाई देता है। तो बच्चों क्या बताना है, सेल एड्रेस कहाँ दिखाई देता है, तो वो दिखाई देता है फॉर्मूला बार में। कहाँ दिखाई देता है सेल का एड्रेस? फॉर्मूला बार में। तो अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, हम अपनी वर्कशीट में हाइपरलिंक निम्न में से किस शॉर्टकट की को दबाकर जोड़ सकते हैं, अर्थात हम हाइपरलिंक को किस शॉर्टकट की से जोड़ सकते हैं। सिंपल ध्यान देना, हाइपरलिंक को किस शॉर्टकट की से जोड़ सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो का आपका pop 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 pop, sorry मजाक कर रहा हूँ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कंट्रोल, क्या हो जाएगा कंट्रोल प्लस के, क्योंकि कंट्रोल प्लस की है की की मदद से हम हाइपर लिंक को जोड़ सकते हैं, क्योंकि इसमें भी के है इसमें भी के है, तो हाइपर लिंक को हम किससे जोड़ सकते हैं, कंट्रोल प्लस के से। अगला क्वेश्चन है कि एम एस एक्सेल 2010 में कौन से टैब द्वारा चार्ट इंसर्ट कराए जाते हैं। तो किसमें कराने, एक्सेल में, और क्या कराना, चार्ट। तो चार्ट को इंसर्ट हम इंसर्ट टैब से कर सकते हैं। किससे कर सकते हैं, चार्ट को इंसर्ट हम इंसर्ट टैब के द्वारा कर सकते हैं। सिंपल आंसर है, ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है और हम इस बार चाहते हैं कि जिस तरह सभी विद्यार्थियों ने जिन्होंने पहले तैयारी की थी उन्होंने अपने सेंटर पर टॉप किया, तो आप सभी भी टॉप करेंगे। जिसने हमारे चैनल से तैयारी की है वो तो अवश्य टॉप करेगा अपने सेंटर पर। तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो हमें क्या बताना है, प्री डिफाइंड फार्मूला होते हैं जो स्वतः गणना का कार्य करते हैं, तो वो क्या होते हैं, फंक्शन ही वो प्री डिफाइंड फार्मूला हैं जो कि स्वतः गणना का कार्य करेंगे। प्री डिफाइंड फार्मूला मतलब कि फंक्शन।
चलो इजी क्वेश्चन आया कि एम एस एक्सेल 2010 में बाय डिफ़ॉल्ट शीट कितनी होती हैं, कितनी शीट होती हैं। तो आपको पता ही है एक्सेल में तीन शीट होती है। मैंने कितनी बार बता चुका है कि एक्सेल में अगर शीट पूछा जाए तो कितनी होती है, तीन होती है। और एक क्वेश्चन हमारा सिक्सटी कंप्लीट हो चुके हैं। तो प्लीज़ एक लाइक बनता है और कमेंट कर दो कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ताकि आने वाले नए न्यू स्टूडेंट होंगे उन्हें पता चल सके कि हम कितने अच्छे वीडियो बनाते हैं। इसके अलावा हमारे वीडियो आएंगे, न्यू वीडियो कब आते हैं, सात बजे सुबह हो या शाम, सात बजे हम तैयार रहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी कॉलम में, किसमें रो और कॉलम किसमें होता है, कॉलम और रो किसमें होंगे, आपको पता ही है कॉलम रो किसमें होते हैं। तो किसी कॉलम और रो में, या फिर अब पूछा गया कि किसी कॉलम में, आपके कॉलम होता है ना, उसमें प्राय टेक्स्ट अलाइन होता है। तो टेक्स्ट कहाँ अलाइन होता है, लेफ्ट अलाइन होता है। अगर टेक्स्ट की बात की जाए और किसी में भी पूछ लिया जाए तो एक बार आपको लेफ्ट ही करना है, क्योंकि मैक्सिमम जो आपका टेक्स्ट होता है वो लेफ्ट अलाइन होता है। मोर देन नाइन्टी परसेंट वो लेफ्ट ही अलाइन होता है, एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट कोई भी हो। तो इसलिए आपको कभी भी टेक्स्ट की बात की जाए कि किधर अलाइन होता है तो आपको लेफ्ट ही करना है, जिससे आपके पाँच से छः क्वेश्चन और कवर हो जाएंगे और उसका आंसर भी आप दे देंगे। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। सेल के चारों ओर एक काले रंग की सीमा सेल को क्या संकेत करती है, मतलब कि जो आपके कॉलम रो होते हैं उसमें क्या कहा जाता है, कॉलम और रो का कटा सेल कहा जाता है। तो ये सेल होता है, इसमें काले रंग की, किस रंग की, काले रंग की की सीमा सेल को क्या संकेत करती है, तो वो क्या संकेत करेगी कि ये सेल है जो क्या है, एक्टिव सेल है, जिसे क्या कहेंगे हम, सक्रिय सेल। क्या, सक्रिय सेल, तो उसे क्या कहा जाता है, सक्रिय सेल। एम एस एक्सेल में हैश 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 क्या इंगित करता है, तो इसका मतलब है कि इसका सही आंसर है ऑप्शन डी कि सेल के सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। जब भी एक्सेल में ऐसे वाले निशान बन जाते हैं तो आपको समझ लेना है कि इसमें बहुत बड़ी सामग्री है और सेल की सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण यह प्रदर्शित नहीं हो रही है। तो इसका सही उत्तर है option D. M S Word 2010 में पार्ट अर्थात टेक्स्ट को मध्य में करने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। तो टेक्स्ट को कहाँ करना है, मान लो ये पूरा पेज है और ये इसका मध्य वाला भाग है अर्थात बीच वाला भाग है। तो टेक्स्ट को मध्य में करने के लिए मान लो ये पूरा पेज है और इसमें टेक्स्ट को कहाँ करना है, मध्य में करना है। तो इसके लिए हम किस कुंजी का प्रयोग करेंगे, कंट्रोल प्लस ई। क्या किसका उपयोग करेंगे, कंट्रोल प्लस ई। तो कंट्रोल प्लस ई कुंजी की मदद से हम क्या कर देंगे, टेक्स्ट को मध्य में कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्यूमेंट के अंत तक पहुंचने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी दबाई जाए, अर्थात आप डॉक्यूमेंट के अंत में जाना चाहते हैं तो कौन सी शॉर्टकट कुंजी दबाते हैं। तो इसके लिए हम दबाएंगे कंट्रोल प्लस एंड कीज। क्या, कंट्रोल प्लस एंड कीज के प्रयोग से हम किसी भी डॉक्यूमेंट के अंत तक पहुंच सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जो टेक्स्ट हर पेज के बॉटम में प्रिंट होता है तो वो क्या हो जाएगा, फुटर हो जाएगा। मैंने कितनी बार बताया कि जो टेक्स्ट पेज के बॉटम में अर्थात नीचे की साइड प्रिंट होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? फुटर कहा जाता है। अगर यहाँ पे लिखा होता है कि टॉप पे प्रिंट होता है, टॉप पे मतलब कि ये पेज है, ये तो इसका बॉटम हो गया, ये टॉप हो गया, तो टॉप वाले को तो हेडर कहेंगे और बॉटम वाले को फुटर कहेंगे। तो यहाँ पे बॉटम में कौन सा होगा? फुटर हो जाएगा पेज के बॉटम में। अगला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में कितने प्रकार के अलाइनमेंट होते हैं? तो आपके एम एस वर्ड में कितने प्रकार के अलाइनमेंट होते हैं? चार बार, चार प्रकार के। कितने बार होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। मैंने बताया था आपको कि एम एस वर्ड में चार प्रकार के अलाइनमेंट मोड होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इंसर्ट पॉइंट को डॉक्यूमेंट के स्टार्ट में लाने के लिए कौन सी की का प्रयोग किया जाता है? इंसर्ट पॉइंट का मतलब आपको माउस पॉइंट ही होता है, मैंने पहले बताया था। और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि माउस पॉइंटर का और कोई नाम है या माउस पॉइंटर को और क्या कहा जाता है, तो इंसर्ट पॉइंटर भी कहा जाता है। इसके अलावा माउस पॉइंटर को कर्सर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्सर भी कहते हैं। इस प्रकार आपको ध्यान रखना है कि ऐसे भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और अभी का हमारा जो क्वेश्चन बन रहा है वो है कि डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग में लाने के लिए तो हम कंट्रोल प्लस होम की का प्रयोग करेंगे। ये M S Excel, Word, PowerPoint सभी में काम आता है कि हम किसी भी डॉक्यूमेंट में या किसी भी जो भी आपका बॉक्स बना हुआ होता है उसके होम में लाना है, तो इसके लिए हम इंसर्ट पॉइंटर या कर्सर को तो कंट्रोल प्लस होम कुंजी का प्रयोग करेंगे। किसका करेंगे? कंट्रोल प्लस होम कुंजी का। इसमें हम काफ़ी क्वेश्चन कवर करने के लिए इसको ध्यान से देखना, बहुत ज़्यादा ध्यान से, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। निम्न में से किस की अर्थात कौन सी की की मदद से आप कर्सर के दाईं ओर के अक्षर को डिलीट कर सकते हैं? तो मैं आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूँ कि जब भी बात आए दाएँ की तो आपको डिलीट देखना है। क्या कर देखना है? डिलीट। इसका सही आंसर डिलीट होगा। लेकिन यहाँ पे बाएँ लिखा हुआ है कि बाई ओर के कर्सर के बाई ओर के अक्षर को डिलीट करने के लिए, तो बाई में बैक स्पेस होगा। क्या होगा? Back space. अगर बाई की बात की जाए तो बैक स्पेस हो जाएगा और दाई की बात की जाए तो डिलीट हो जाएगा। सिंपल ध्यान रखना है, दो वर्ड देख लेना, दाएँ पूछे तो डिलीट कर देना, बाएँ पूछे तो बैक स्पेस करना। इससे आपका कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। दाएँ मतलब कि डिलीट, जिसमें दाएँ आया उसमें डिलीट हो जाएगा और बाएँ आएगा उसमें बैक स्पेस हो जाएगा। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 70। कट, कॉपी तथा पेस्ट की क्रमश शॉर्टकट की क्या है? तो आपको क्रमश बताना है अर्थात कंटिन्यू बताना है। तो हम कंट्रोल कट के लिए कौन सी कुंजी का प्रयोग करते हैं? कंट्रोल प्लस एक्स। किसका करेंगे? Control plus x. इसके बाद आता है कॉपी, तो कॉपी के लिए हम करेंगे कंट्रोल प्लस सी, जिससे कि वो कॉपी हो जाता है। और अंत में बचा है पेस्ट, तो पेस्ट के लिए हम जो कुंजी उपयोग करते हैं वो है कंट्रोल प्लस वी. तो क्या है? कंट्रोल एक्स, कंट्रोल सी और कंट्रोल we. तो इसका सही आंसर कौन सा होना चाहिए? ऑप्शन ए, क्योंकि ये कट, कॉपी और पेस्ट की क्रमश की है। इसके अलावा आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकते हैं कि कट की क्या है, तो आपको कंट्रोल एक्स बताना है। इसके अलावा अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि कॉपी की क्या है तो कंट्रोल सी बताना है और पेस्ट की पूछे तो कंट्रोल वी बताना है। ये भी तीन क्वेश्चन कवर करता है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को लिया था क्योंकि इसमें तीन क्वेश्चन कवर हो जाते हैं तो आपका ये आसान रहता है। अगला क्वेश्चन है कि एप्लीकेशन आपको पर्सनल लेटर, किसमें personal letter, form letter, brochure, fax और व्यावसायिक मैनुअल जैसे विभिन्न प्रकार के लिखित डॉक्यूमेंट तैयार करने में मदद करता है। तो मैंने आपको कितनी बार बता चुका है ये काम कौन करेगा, वर्ड प्रोसेसर, क्योंकि वर्ड प्रोसेसर ये काम कर सकता है। क्योंकि लेटर की बात आई तो लेटर हम किस में बना सकते हैं, पावर पॉइंट में तो हम प्रेजेंटेशन बना सकते हैं, एक्सेल का आपको पता ही है कि किसी भी फॉर्मूले में यूज़ कर सकते हैं। तो बच्चा क्या आपका वर्ड प्रोसेसर, तो वर्ड प्रोसेसर में ये सभी काम हम कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि टेक्स्ट के सामने गोला, स्टार आदि चिन्ह बने होते हैं उन्हें कहते हैं, तो इनको क्या कहा जाता है, बुलेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बुलेट कहा जाता है। मान लो किसी भी टेक्स्ट के सामने ऐसे कोई स्टार बना हुआ है या कोई गोला वाला ऐसा बना हुआ है या फिर कुछ भी ऐसे बनाए रखा है, तो ऐसे जो भी चिन्ह बने होते हैं, क्या पे बने होते हैं, चिन्ह बने होते हैं, उन चिन्हों को क्या कहते हैं हम, बुलेट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड में शब्दों के नीचे लाल रंग की तरंगित रेखा, जैसे इसके नीचे लाल रंग की तरंगित रेखा है तो इसकी ये क्या दर्शाती है कि वर्तनी या स्पेलिंग में अशुद्धि। मैंने तो यहाँ पे जानबूझकर डाला था कि आपको समझा सकें। तो एम एस वर्ड हो तो उसमें शब्दों के नीचे जो लाल रंग की तरंगित रेखा आती है अर्थात उनकी स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक हैं, अर्थात अशुद्धि है। अगला क्वेश्चन है कि एम एस ऑफिस में मैक्सिमम व सॉरी एम एस ऑफिस में मिनिमम व मैक्सिमम, कैसे भी बोलो मैक्सिमम या मिनिमम बोल सकते हैं, लेकिन मिनिमम व मैक्सिमम जूम साइज कितनी है। तो एम एस ऑफिस ऑफिस की बात हो रही है तो आपको ध्यान रखना है कि एम एस ऑफिस में सभी आ जाते हैं, Excel, power point, Word, Outlook सभी आ जाते हैं। तो एम एस ऑफिस में जो मैक्सिमम साइज होती है जूम की वो कितनी होती है, दस से पाँच सौ। कितनी, दस से पाँच सौ, टेन टू फाइव हंड्रेड, दस से पाँच सौ होती है। इस बात का आप ध्यान रखें। अगर आप दूसरा पूछे तो उसमें कम हो सकती है, जो कि मैंने अन्य वीडियो में बताए हैं। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए कौन से ऑप्शन का यूज़ किया जाता है। तो मैंने आपको कितनी बार बताया, बुक मार्क। मानो हम बुक होती है हमारी, उसमें बहुत सारे पेज होते हैं और लाइनें होती हैं, तो हमें पता नहीं कि हम कौन से पेज से कल पढ़ रहे थे, तो उसके लिए हम कोई भी चीज़ रख देते हैं जिससे कि हमें पता चल सके कि हम यहाँ से पढ़ रहे थे, या फिर पेज को हम बैंड कर देते हैं, थोड़ा सा मोड़ देते हैं। ऐसे ही किसी भी डॉक्यूमेंट में अगर हम कंप्यूटर में पढ़ रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, बुक मार्क का उपयोग करेंगे। और जैसे ही हम बुक मार्क वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हम बुक मार्क पर पहुंच जाते हैं कि यहाँ से हमने कल पढ़ना छोड़ दिया था या डॉक्यूमेंट पर कार्य करना छोड़ दिया था, तो उसे बुक मार्क कहा जाता है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड दो हज़ार दस में टेक्स्ट का डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट कलर क्या होता है। तो क्या है कि अभी इसमें रेड कलर आपको नहीं दिख रहा होगा। क्या नहीं दिख रहा है, रेड कलर, क्योंकि इसमें सभी कलर ब्लैक हैं। तो कौन सा कलर होता है, ब्लैक कलर हो जाएगा। क्योंकि एम एस वर्ड हो, एक्सेल या पावर पॉइंट हो, तो एक बात ध्यान रखना, इसमें आपके लिए वर्ड का पूछा गया तो एम एस वर्ड में तो ब्लैक कलर होता है और अभी यहाँ पे सभी ब्लैक है, तो आप इस बात का ध्यान रखें कि ब्लैक कलर ही होता है। अगला क्वेश्चन है कि विंडोज़ में यूज़र अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं। मैंने आपको कितनी बार बताया कि विंडोज़ में दो प्रकार के यूज़र अकाउंट होते हैं। तो कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, एडमिनिस्ट्रेटर और स्टैंडर्ड। तो इस प्रकार से दो प्रकार के यूज़र अकाउंट होते हैं। पूछ लिया जाए तो आपको बता देना है और कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक 2010 आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मैंने आपको पिछले इसी वीडियो में बताया था कि माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक किसके लिए उपयोग किया जा सकता है? ईमेल एप्लीकेशन के लिए। किसके लिए करते हैं? ईमेल एप्लीकेशन के तौर पर। अगला क्वेश्चन है कि प्रिंटर एक कंप्यूटर पर निम्न में से किन कंट्रोल पैनल सेटिंग्स विकल्प के उपयोग से इंस्टॉल किया जा सकता है। तो हम प्रिंटर को इंस्टॉल करने के लिए किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो हम इन दोनों ही ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान रखना है, हो सकता है एग्जाम में एक ऑप्शन ही दिया जाए और एक गलत दिया जाए, तो पूरे को ध्यान से देखो। प्रिंटर इंस्टॉल करने के लिए, आपके प्रिंटर को इंस्टॉल करने के लिए हम करें कंट्रोल पैनल में जाके हार्डवेयर साउंड में जाके डिवाइस एंड प्रिंटर में ऐड प्रिंटर, इस ऑप्शन से हम प्रिंटर को इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन विंडोज़ 10 में एक नया ऑप्शन दिया जिसे सेटिंग्स कहा गया है। तो आप सेटिंग्स में जाएंगे, डिवाइस में जाएंगे, प्रिंटर स्कैनर का ऑप्शन आएगा और ऐड ए प्रिंटर और स्कैनर, इस प्रकार से भी प्रिंटर इंस्टॉल किया जा सकता है। अगर आप चाहें तो वीडियो को पीछे करके फिर से देख सकते हैं। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 80। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि आने वाले स्टूडेंट को पता चल सके कि वीडियो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वीडियो के अंत तक आएँ तो आपको इतना बहुत ज़्यादा नॉलेज हो चुका है। तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और अपने दोस्तों से बताएं जिनका अभी एग्जाम होने वाला है, बहुत ही कम समय बचा हो फिर भी बताएं और बहुत ज़्यादा समय बचा फिर भी बताएं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो कंप्यूटर में से दुर्भावनापूर्ण फाइलों को स्कैन करता है तो कौन करता है? एंटीवायरस। जो भी आपके गलत सॉफ्टवेयर होंगे या फिर आपके कंप्यूटर में वायरस होगा, यहाँ पे ऐसे भी पूछा जा सकता है वायरस को कौन स्कैन करता है, तो एंटीवायरस बताना, या दुर्भावनापूर्ण फाइलों को स्कैन करने के लिए भी एंटीवायरस ही होगा। अगला क्वेश्चन है कि वेबसाइट पर विश्वास का प्रतीक है, तो विश्वास का प्रतीक क्या होता है? Trust seal. मैंने आपको बताया था सील के प्रकार, जो कि पिछले वीडियो में जो बॉक्स बना था उसमें बताया था, तो उसको रोक के आप ध्यान से पढ़े होते तो आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होती। तो वेबसाइट में इसलिए बोलता हूँ वीडियो पूरा देखा करें, हम हर चीज़ बहुत ध्यान से बताते हैं, हर चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। और इस वीडियो के टोटल क्वेश्चन जितने भी आप तक पढ़े सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी कंप्यूटर एग्जाम के लिए। तो वेबसाइट पर विश्वास का प्रतीक क्या होता है? Trust seal. क्या हो जाएगा? Trust seal. अगला क्वेश्चन है कि भारत में साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से संबंधित कानून, तो इससे संबंधित कानून किसमें है? IT act 2000 में। किसमें? IT act 2000 में। ध्यान रखना क्या है, साइबर अपराध और इलेक्ट्रॉनिक्स कॉमर्स से संबंधित कानून IT act 2000 में होते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि एक सुरक्षित पासवर्ड बनता है। ध्यान रखना, आपको कंफ्यूज करने के लिए बता देंगे कि आपको ईमेल का सुरक्षित पासवर्ड कैसे बनाएं या किसी वेबसाइट पर अपना सुरक्षित पासवर्ड कैसे बनाएं। तो आपको एक बात ध्यान रखना, जहाँ पे सुरक्षित पासवर्ड की बात की जाए उसमें अगर ये ये हो तो आपको ऐसे करना, जैसे बड़े और छोटे अक्षर, संख्या, एट द रेट, हैश, प्रतिशत जैसे चिन्ह होंगे तो सभी ये सभी मिलकर एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का निर्माण करते हैं। अगर इतने ऑप्शन दिए जाएँ तो आपको ऑप्शन डी करना है, उपरोक्त सभी। अगर इनमें से कोई नहीं है तो ध्यान रखना इनमें से कोई ना कोई ऑप्शन होगा। आप चाहे तो वीडियो को रोक के देख सकते हैं या पीछे भी कर सकते हैं फिर से देखने के लिए। अगला क्वेश्चन है कि सूचना सुरक्षा प्रबंधन प्रणाली के निम्न में से कौन सी आईएसओ माना गया। मैंने क्या बताया था आपको, आईएसओ सत्ताईस हज़ार एक। क्या आईएसओ सत्ताईस हज़ार एक? आईएसओ का मतलब हो जाएगा क्या हो जाएगा, अभी हम आपको बता देते हैं। तो नहीं बताएंगे क्योंकि पिछले वीडियो में बताया था जिसने आगे वीडियो किया है उनके लिए कोई फ़ायदा नहीं देना चाहिए, तो वीडियो पूरा देखना चाहिए था। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि आईएसपी का पूरा नाम है, तो मैंने आपको बताया था क्या है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। क्योंकि आईएसपी को तो हम शॉर्ट में कहते हैं, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। चलो एक क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं और न्यू सिलेबस से है तो ध्यान से पढ़ो, एक क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है क्योंकि न्यू सिलेबस को ऐड इसलिए किए गए हैं ताकि ये क्वेश्चन एग्जाम में दिए जा सकते हैं। तो कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़छाड़ी कर, छेड़छाड़ करना किस प्रकार की धारा के अंतर्गत आता है, तो मैंने आपको बताया था, मैंने क्या कहा था कि वो सेक्शन 65 के अंतर्गत आता है। कंप्यूटर स्रोत कोड के साथ छेड़छाड़ करना सेक्शन 65 के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन है कि डीएनएस का पूरा नाम है, तो डीएनएस का पूरा नाम हो जाएगा डोमेन नेम सर्वर। क्या हो जाएगा, डोमेन नेम सर्वर, जिसे हम शॉर्ट में डीएनएस कहते हैं, तो इसको कहते हैं डोमेन नेम सर्वर। अगला क्वेश्चन है कि जीपीएस का पूरा नाम है, तो मैंने क्या बताया था आपको कि ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, जिसे शॉर्ट में हम जीपीएस कहते हैं, जो कि इसका आंसर ये है कि जीपीएस का फुल फॉर्म हो जाएगा ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। अगला क्वेश्चन है कि आईआरसीटीसी एसएमएस सेवा किस नंबर पर उपलब्ध है, तो आपको क्या बताना, आईआरसीटीसी एसएमएस सर्विस, तो वो उपलब्ध है आपकी 139 पर। किस पर, 139 पर। तो चलो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला फिर से आ गया। आईआरसीटीसी का पूरा पूरा नाम हो जाएगा Indian railway catering and tourism corporation, जिसे हम शॉर्ट में आईआरसी कहते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखें। इसके अलावा इसकी एसएमएस सर्विस 139 पर उपलब्ध है। इसके अलावा इसमें पैसेंजर नेम रिकॉर्ड होता है, अर्थात रेल की सर्विस तो पैसेंजर नेम रिकॉर्ड होता है जिसे पीएनआर कहा जाता है। इस बात का आप ध्यान रखें, जिसे शॉर्ट में पीएनआर कहेंगे, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, और उसका पूरा नाम हो जाएगा पैसेंजर नेम रिकॉर्ड। चाहे तो आप वीडियो को यहीं पर रोक कर फिर से पढ़ सकते हैं। तो ये है यस, अपने 90 क्वेश्चन कंप्लीट करते। तो यस, टीडीएस के लिए पूरा नाम है, तो यस हम इसका सही आंसर आपको बता देते हैं। टीडीएस का पूरा नाम हो जाएगा टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, जिसे हम शॉर्ट में टीडीएस कहते हैं। आप चाहे तो वीडियो रोक के या पीछे करके फिर से देख सकते हैं अगर आपको कोई क्वेश्चन कम समझ में आ रहा है तो।
अगला क्वेश्चन है कि पी एन आर नंबर की संख्या क्या होती है? तो पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, जिसे हम शॉर्ट में पी एन आर कहते हैं, तो इसकी संख्या कितनी होती है? तो वो हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? टेन, क्योंकि पी एन आर नंबर की संख्या टेन होती है अर्थात दस होती है। अगला क्वेश्चन है कि ओ टी पी का पूरा नाम क्या है? तो मैंने क्या बताया, ओ टी पी को हम वन टाइम पासवर्ड कहते हैं, तो ये एक बार के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिसे हम शॉर्ट में ओ टी पी कहेंगे। आपने देखा होगा कि ओ टी पी बहुत चीज़ों के लिए आता है, तो ओ टी पी का पूरा नाम हो जाएगा वन टाइम पासवर्ड, तो एक बार के लिए पासवर्ड होता है, या फिर हिंदी में भी आ सकता है एक बार के लिए पासवर्ड, तो वो भी आपको यही करना है क्योंकि हिंदी में भी दे सकते हैं। तो ओ टी पी का पूरा नाम क्या है? वन टाइम पासवर्ड या फिर एक बार के लिए पासवर्ड। अगला क्वेश्चन है कि क्रेडिट कार्ड नंबर कितने अक्षरों का होता है? तो मैंने आपको क्या बताया, सोलह अक्षरों का। क्रेडिट कार्ड का जो नंबर होता है वो सोलह अक्षरों का होता है। अगला क्वेश्चन है कि पेटीएम, एस बी आई बड़ी, फ्री चार्ज, मोबीक्विक और फ़ोनपे, ऑक्सीजन आदि किसके उदाहरण थे? ये सभी आपके क्या है, मोबाइल वॉलेट है। एक बार वीडियो रोक के देख सकते हैं, इसमें हमने काफ़ी ज़्यादा कवर किया। आपको ऐसे पूछ सकता है पेटीएम किसका उदाहरण था, आपको मोबाइल वॉलेट का बताना है, S B I buddy mobile wallet, Freecharge mobile wallet, MobiKwik mobile wallet, PhonePe mobile wallet, Oxygen wallet होता है भी, तो ये भी मोबाइल वॉलेट है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ होती है, जी पे, गूगल पे वगैरह बाकी सभी आते हैं, आपको छोटी मोटी नॉलेज रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में किए जाने वाले भुगतान सेवाएं अर्थात भुगतान सेवाएं कौन कौन सी हैं? तो यूपीआई है, आपको पता ही है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जिसे कहा जाता है। अब दूसरी चीज़ है ए ई पी एस, जिसे आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम कहा जाता है, जिसमें फिंगरप्रिंट की मदद से हम पैसे निकालते हैं, जिसे ए ई पी एस कहते हैं, Aadhaar enable payment system. Short में ए ई पी एस का फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, यू पी आई का पूछ सकते हैं, तो इसमें यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस बता देना है। ए ई पी एस मतलब कि आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम। और इसके अलावा माइक्रो ए टी एम से भी हम भुगतान सेवा का प्रयोग कर सकते हैं, भीम से कर सकते हैं, अब भीम का भी पूछ सकते हैं, तो इसलिए मैंने इसमें आपको सभी के फुल फॉर्म भी बताए हैं। भीम का हो जाएगा भारत इंटरफेस फॉर मनी, तो इसमें कितने क्वेश्चन कवर हो रहे हैं। यू एस एस डी इसका भी पूछ सकते हैं, तो इसका भी आप हैं तो वीडियो रोक के आप पढ़ सकते हैं। तो ये सभी क्या है, मोबाइल भुगतान सेवाएं, वीडियो रोक के आप पढ़ सकते हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन कवर हो जाएंगे आपका, एक दो तीन चार, चार क्वेश्चन कवर हो रहे हैं और एक एक खुद दे तो पांच क्वेश्चन पूरे कवर हो जाएंगे। तो आप ध्यान से पढ़ सकते हैं या फिर बैक में जाकर फिर से देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यू आर एल का पूरा नाम क्या है? तो यू आर का, यू आर एल का पूरा नाम मैंने बताया था आपको, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जिसे शॉर्ट में हम U R L, U R L कहते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। चलो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको काफ़ी ज़्यादा ध्यान से देखना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यू आर एल क्या होता है कि ये वर्ल्ड वाइड वेब का पता होता है। किसका होता है? वर्ल्ड वाइड वेब का। यहाँ पे क्या लगेगा, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो ये वर्ल्ड वाइड वेब का पता होता है जिसे हम यू आर एल कहते हैं, और यू आर एल का पूरा नाम हो जाएगा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो ये एक प्रकार का नीचे दिया हुआ है, वो क्या है आपका यू आर एल है। क्या है ये? पूरा एक यू आर एल है। तो इस यू आर एल के जो भाग होते हैं, जैसे कि एच टी टी पी एस, जिसे हम हाइपर टेक्स्ट ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल कहते हैं, तो ये क्या होता है, एक प्रकार का प्रोटोकॉल होता है। इसके अलावा आता है सब डोमेन, जिसमें डब्ल्यू डब्ल्यू आता है, वर्ल्ड वाइड वेब का पता, जिसे हम सब डोमेन कहा जाता है। डब्ल्यू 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 क्या है, सब डोमेन। इसके अलावा top level domain dot com आया है, जो क्या होता है डॉट कॉम, जिसका मतलब होता है कॉमर्शियल। तो डॉट कॉम आएगा, इसका मतलब क्या है, ये आपका टॉप लेवल डोमेन होता है। और जो लास्ट में सुरेंद्र राजपूत ब्लॉग लिखा हुआ है यहाँ पे, ये आपका फाइल पाथ हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये होता है। और डोमेन नेम क्या है, तो जो डब्ल्यू डब्ल्यू से लगाकर डॉट कॉम के बीच में जो भी आते हैं उसे डोमेन नेम कहा जाता है, जो कि इस प्रकार से होता है। लेकिन अब बता, एक मिनट सॉरी, डब्ल्यू डब्ल्यू से लगाकर डॉट कॉम के होते रिसोर्स नेम कहते हैं। और डोमेन नेम किसे कहें, जो यूट्यूब लिखा हुआ है ये आपका एक डोमेन नेम होता है। सॉरी थोड़ी गलती हो गई, आप देख के ध्यान से पढ़ सकते हैं, कभी-कभी हो जाता है। हमने इतना बड़ा वीडियो बनाया आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके, तो प्लीज़ लाइक कर दें। बाकी आप देख सकते हैं हम गलत नहीं पढ़ाना चाहते, इसलिए हम ऑप्शन यहीं पे दे देते हैं। बाई चांस हमारा इतने पढ़ाने की वजह से गलती हो जाए, इससे बचने के लिए हम आंसर दे देते हैं। तो अगला सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वाईफाई का पूरा नाम क्या होता है। तो आपको क्या बताना है, W I F I, WiFi का पूरा नाम हो जाएगा वायरलेस फिडिलिटी। क्या होता है, वायरलेस फिडिलिटी। तो अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या होता है। आपको क्या बताना है, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या होता है। मैंने अभी बताया डब्ल्यू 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 का पूरा नाम हो जाएगा वर्ल्ड वाइड वेब। क्या, वर्ल्ड वाइड वेब। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर मेमो कंप्यूटर मुख्य मेमोरी कितने प्रकार की होती है, अर्थात कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरी होती है वो कितने प्रकार की होती है। तो प्राइमरी मेमोरी दो प्रकार की होती हैं, कितने प्रकार की, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो किसी ने नहीं बताई होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये है इंपॉर्टेंट मेमोरी। जैसे जैसे भी आपको कंप्यूटर मेमोरी की बात की जाए तो कंप्यूटर की मेमोरी मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती है, कैश, प्राइमरी और सेकेंडरी। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा गया है, मुख्य अर्थात प्राइमरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी में आपके आ जाएगा रैम एंड रोम। तो ये कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। लेकिन कंप्यूटर की मेमोरी तीन प्रकार की होती है और कैश इसमें तीसरी मेमोरी होगी, प्राइमरी और सेकेंडरी होती हैं। इसके अलावा कैश मेमोरी सबसे ज़्यादा महंगी मेमोरी, अगर पूछा जाए कि इन सभी मेमोरियों में से सबसे ज़्यादा महंगी कौन सी होती है तो कैश मेमोरी होती है। इसके अलावा रैम का फुल फॉर्म तो रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम का रीड ओनली मेमोरी। इसके अलावा प्रोग्रामेबल इरेजेबल रोम जो होती है अर्थात प्रोग्रामेबल इरेजेबल, तो पी पी रोम क्या हो जाएगा, पी पी और रोम होती है, इसमें प्रोग्रामेबल मेमोरी होती है। और जिसमें एक बात और जाए कि इसमें एक मेमोरी और होती है, उसके बारे में मैं बताता हूँ कि उसमें ई आएगा, erasable programmable read only memory, जो कि नीचे दिया हुआ है। तो ये क्या करती है, डाटा को मिटा सकती है। तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। और सेकेंडरी मेमोरी कौन सी होगी आपकी, तो सेकेंडरी मेमोरी में आपके हो जाएंगे हार्ड डिस्क, एस एस डी जैसी मेमोरी, ब्लू रे डिस्क, ये सभी किस में आएंगे, सेकेंडरी मेमोरी। तो वीडियो रोक के आप देख सकते हैं।
तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 100। अंतिम परिवर्तन को किसके द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? अर्थात हम अंतिम परिवर्तन करते हैं, मान लो हमने यहाँ पे कुछ लिखा है, क्या लिखेंगे हम, RSCIT topper। तो ये लिखा है तो हम इसके किसके द्वारा नियंत्रित करेंगे, तो वो करेंगे हम किसके द्वारा करेंगे, अंडू के द्वारा। तो अंडू के द्वारा हम अंतिम परिवर्तन को नियंत्रित कर सकते हैं। प्लीज़ वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दे। इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी, हमारे 4 से 6 महीने की मेहनत के बाद ये वीडियो बनाए, तो प्लीज़ लाइक कर दे। इसके अलावा हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मिलती है आपको मॉर्निंग में 7 बजे और इवनिंग में 7 बजे, अर्थात सुबह 7 बजे और शाम को 7 बजे हमारे RSCIT के इंपॉर्टेंट वीडियो आती है। और इस वीडियो को आपके दोस्तों के साथ शेयर करें जो कि RSCIT का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, क्योंकि ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और हम अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे RSCIT topper के साथ। लेकिन हमारा है सुरेंद्र राजपूत ब्लॉग चैनल, तो यहाँ पे मिलेंगे। और आप अपना पेपर कहाँ पर भेजेंगे, सुरेंद्र राजपूत ऑफिशियल पर INSTAGRAM पर, ताकि हम उसकी आंसर की बना सके। और भी अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट में बताएं, और आप बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। और सुरेंद्र राजपूत ब्लॉग को देखना ना भूले, ये मेरा पर्सनल चैनल है, मेरी ज़िंदगी में बारे में क्या क्या हुआ वो सभी इसमें आपको पता चल जाएगा। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी जय हिंद, वंदे मातरम, take care and bye bye. अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें। तो जय हिंद, बाय। एक मिनट रुको रुको रुको, इंपॉर्टेंट बात बताना तो भूल गया। प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और सुरेंद्र राजपूत चैनल को जरूर देखें। इसके अलावा यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट वीडियो और सुरेंद्र राजपूत चैनल का लिंक मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिलेगा, तो प्लीज़ कमेंट करें ताकि हम आपको बताएं, और वीडियो देखना ना भूलें। जय हिंद।